हेलो दोस्तों, देखिए मार्केट में एक तरफा अगर हम देखें, आज भी गिरावट हुई, कल भी गिरावट होती हुई दिखाई दी और अमेरिकन मार्केट गिर रहे हैं उसकी वजह से, कुछ न्यूज़ है उसकी वजह से। ओके, तो एग्जैक्टली आपको क्या करना चाहिए, किस तरीके से आगे की रणनीति होनी चाहिए और क्या यहाँ पर हो सकता है, यहाँ पर किस तरीके से NIFTY काम करता हुआ दिखाई देगा, small cap mid cap indexes, all the indexes, और यहाँ पर अमेरिकन मार्केट क्या इफेक्ट यहाँ पर डाल सकता है, उन सब चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे। तो यहाँ पर मार्केट लास्ट तक बने रहिएगा। तो मार्केट में आपको पता है एक साथ गिरावट हुई है और लगभग चार दिनों की हम बात करें, चार दिन की अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो जब से यह गिरावट हुई है चार ट्रेडिंग सेशन में लगभग नौ पॉइंट समथिंग मतलब टेन लाख के अबाउट यहाँ पर पैसे यहाँ पर निकाले जा चुके हैं। मतलब यहाँ पर इतना रुपए यहाँ पर से नीचे आ गए हैं, इन्वेस्टर इतने पैसे खो चुके हैं, कुछ भी कह लीजिए। तो इस अच्छी खासी यहाँ पर क्या हुई है, गिरावट हुई है ओवरऑल पूरे मार्केट में अगर हम बात करें। और ऐसा नहीं है कि हम हम ही यहाँ पर गिर रहे हैं, अमेरिकन मार्केट भी यहाँ पर अच्छी तरह है, हम बट हम यहाँ पर ज्यादा गिरते हुए नजर आ रहे हैं। क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, उस चीज का एक पूरा विश्लेषण करेंगे, तो लास्ट तक बने रहिएगा। तो यहाँ पर देखिए आज का डेटा आया नहीं है, तो ये कल तक का डेटा है। अगर हम ओवरऑल बात करें तो अच्छी खासी यहाँ पर अभी भी हम पॉजिटिव, मतलब एफ आईज ने अभी भी पॉजिटिव ही यहाँ पर क्लोज होते हुए नजर आ रहे हैं। बारह हजार आठ सौ चौदह करोड़ रुपए की नेट बाइंग करी है और डी I S ने eight thousand three forty seven crore rupees के आसपास की नेट बाइंग करी है। बट ये कहीं ना कहीं बेचते हुए नजर आ रहे हैं पिछले दो तीन दिन से, इस वजह से मार्केट भी यहाँ पर लगातार यहाँ पर डाउन होती हुई नजर आ रही है। तो हमें इस चीज की तरफ भी क्या करना है, ध्यान देना है। तो क्या है, आज डेटा आएगा पता चलेगी मार्केट में गिरावट है, ऑब्वियस सी बात है गिरे होंगे। तो सबसे पहले तो हम न्यूज़ पे आ जाते हैं। आपको पता है अमेरिका का एक बैंक है, ओके, जिसे हम SVB Silicon Valley Bank के नाम से जानते हैं, एज वेल एज अमेरिका के दूसरे बैंक्स भी हैं। ओके, वो सारे के सारे क्या होते हुए नजर आ रहे हैं, गिरते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर अगर मैं उस बैंक से रिलेटेड अगर देखूं तो यहाँ पर निकाल लेते हैं। अभी तो वो शायद बंद हो गया है। ओके, सिलिकॉन वैली यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं सिलिकॉन वैली बैंक, ओके, तो यहाँ पर आपको पता चलेगी अच्छी खासी इनमें इसमें गिरावट होती हुई दिखाई दी। ये वाला ये नहीं है, बट ये यहाँ सिलिकॉन SVB यहाँ पर ग्रुप है उसमें ही यहाँ पर दिखाई देगा। आ, ये रहा फाइनेंशियल ग्रुप। तो यहाँ पर आपको पता है यहाँ पर ट्रेडिंग ही बंद है। ओके, अच्छी खासी गिरावट हुई। फिर अगले दिन यहाँ पर दोबारा यहाँ पर थर्टी सिक्सटी परसेंट यहाँ पर नेगेटिव ओपन होता हुआ दिखाई दिया। तो यहाँ पर ट्रेडिंग दिवालिया घोषित कर दिया इस बैंक को, एज वेल एज दूसरे कुछ बैंक है उनमें भी अच्छी खासी यहाँ पर गिरावट होती हुई दिखाई दी, जिस वजह से अमेरिका के बाजार गिरते हुए नजर आए। एज वेल एज कंसर्न है फेड फेड यहाँ पर इंटरेस्ट रेट बढ़ाता है या नहीं। अगर उसने रेट नहीं बढ़ाया तो ये मार्केट दोबारा भागती हुई नजर आएगी। तो ये वीक और आ, आने वाला वीक थोड़ा सा क्रूशियल रहेगा और जैसे ही न्यूज आ जाएगी ओके, उसका जो भी इम्पैक्ट होगा वो एक दो दिन इम्पैक्ट रहेगा और उसके बाद दोबारा मार्केट हमारी भागती हुई नजर आएगी। तो सबसे पहली बात ये है। अब क्या है यहाँ पर, यहाँ पर ये क्या कह रहा है हमारा NIFTY, उससे रिलेटेड बातें कर लेते हैं। तो डो जोन्स में यहाँ पर गिरावट है और यहाँ पर देखिए डिक्लाइन होता हुआ नजर आ रहा है। तो अब मुझे यहाँ पर डो जोन्स में यहाँ पर दिखाई देता है सबसे पहले तो इकतीस हजार एक सौ तेरह के आसपास का सपोर्ट है, यहाँ पर रुक गई चीज, ठीक है। अदरवाइज और भी ज्यादा यहाँ पर गिरावट हो सकती है और सीधे अट्ठाईस हजार के आसपास ये आता हुआ दिखाई दे सकता है। ओके, नैस्डैक यहाँ पर सही चल रहा है। यहाँ पर जो IT stocks है उनमें यहाँ पर वहाँ के IT stocks है वहाँ पर बाइंग हो रही है, बट स्टिल आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर भी एक अच्छी खासी ऊपर से हम देखें तो गिरावट होती है। तो ये भी अगर गिरा तो यहाँ पर एक बेहतरीन सपोर्ट के आसपास ये आ, कल की डेट में ऊपर गया था, तो इस सपोर्ट को तोड़ता है ग्यारह हजार सात सौ का, तो यहाँ पर दोबारा चीजें नीचे आती हुई दिखाई दे सकती है और ग्यारह हजार एक तीन सौ तैंतीस का लेवल यहाँ पर देख सकते हैं। डो जोन्स फ्यूचर की अगर हम बात करें तो डो जोन्स फ्यूचर यहाँ पर आप देख सकते हैं, डो जोन्स फ्यूचर्स गिरता हुआ नजर आया, अच्छा खासा ओपन था फिर गिरा, इसी तरीके से हो रहा है। तो वॉलेटिलिटी यहाँ पर बनी हुई है। यहाँ पर NIFTY को भी आप देखोगे आज तो NIFTY ने क्या क्या काम किया आज को आपको पता चलेगी, ये वॉलेटिलिटी दिखाई देगी कि यहाँ पर देखिए ऊपर था फिर नीचे आया फिर ऊपर गया फिर नीचे आया फिर ऊपर जा रहा है, तो बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी यहाँ पर बनी हुई है। और ऐसे नहीं है कि देखिए तुरंत ही नीचे ऊपर गया, साढ़े बारह बारह बज के पाँच मिनट पे नीचे था, ओके, और बारह आधे घंटे के अंदर अंदर फिर ऊपर आ गया ब्रेक इवन पे, और फिर एक साथ ही आ, आ, कुछ ही देर में आपको नीचे देख, दिखता हुआ दिखाई दिया। तो इस तरीके की वॉलेटिलिटी है। तो यहाँ पर थोड़ा सा कैश को होल्ड करके रखना एक अच्छी समझदारी वाली बात रहेगी, ना कि अपने पैसे को नीचे बाय ऑन डिप्स करके इन्वेस्ट करने की जगह। लोग कहते हैं बाय ऑन डिप्स करो, बाय ऑन डिप्स करो, बट बाय ऑन डिप्स मत करिए। सिंपली स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो स्टॉप लॉस को हिट करिए और सिंपली कैश को होल्ड करिए। मार्केट जैसी भागेगा लीडिंग स्टॉक्स में बनिएगा, दोबारा पैसे बनते हुए नजर आएंगे। NIFTY 50 की बात करें तो देखिए आज ये गिरावट हुई, एक सपोर्ट था जो हमने ऑलरेडी आज मॉर्निंग में अपने ग्रुप में दिया था और उसी सपोर्ट के आसपास चीजें नीचे आई और नीचे आके थोड़ा सा ऊपर यहाँ पर जाती हुई दिखाई दी है। ये क्रूशियल सपोर्ट है सोलह हजार सात सौ नौ सौ के आसपास का। अगर ये लेवल टूटता है तो याद रखिएगा ये चीजें दोबारा नीचे आएगी और सोलह हजार सात सौ सेवन सिक्सटीन सेवन फाइव टू, तो इस लेवल को ये दोबारा टच कर सकती है। तो NIFTY 50 में हमारी राय ये है, नेगेटिव ट्रेंड बना हुआ है तो चीजें नीचे आ सकती है, तो इसलिए थोड़ा सा कॉशियस रहेगा। ओके, ओवरसोल्ड मार्केट ऑलरेडी हो गई है, तो इस चीज की तरफ भी हमें ध्यान देना है।
NIFTY स्मॉल कैप की बात करें तो NIFTY स्मॉल कैप देख सकते हैं जैसे ये गिरता हुआ नजर आ रहा है, सेम यहाँ पर भी डाउन ट्रेंड बना हुआ है, यहाँ पर भी लगातार यहाँ पर गिरावट बनी हुई है। अब क्या, तो एक सपोर्ट यहाँ पर था जो कि इसने यहाँ पर आज तोड़ दिया है। अब नेक्स्ट सपोर्ट केवल ये दिखाई देता है 8925, तो लगभग लगभग एक सौ पॉइंट से ज्यादा का, मतलब 120 पॉइंट के आसपास का यहाँ पर गिरावट और दिखाई देती है। एक ये गिरावट हो गई, लगभग डेढ़ परसेंट की गिरावट है, उसके बाद मार्केट दोबारा भागती हुई दिखाई दे सकती है। ओके, और इसे भी तोड़ देता है तो फिर नीचे के दोबारा लेवल्स एक एक करके यहाँ पर ओपन होते हुए नजर आएंगे। Nifty mid cap, Nifty mid cap की बात करें तो NIFTY मिड कैप 100 भी यहाँ पर देखिए क्रूशियल सपोर्ट के आसपास चल रहा है। ओके, अगर ये लेवल जो टूटता है तो दूसरा लेवल हमें यहाँ पर 29,648 का दिखाई देता है और ये भी टूटा तो फिर चीजें ज्यादा बिगड़ती हुई नजर आएगी, फिर 28,682 और धीरे धीरे करके नीचे आती हुई दिखाई दे सकती है। तो हमें क्या करना है, आ, हमें कॉशियस वे अपनाना है, आ, पैसों को अभी होल्ड करके रखना है, ज्यादा पैसे डालने नहीं है। जैसे ही अच्छे स्टॉक्स यहाँ पर दिखे उसमें यहाँ पर हमें कूदना है और उस बेसिस पे यहाँ पर हम काम करेंगे तो अच्छा पैसा हमारा बनता हुआ नजर आएगा। तो हम आगे और बढ़ेंगे और, और भी NIFTY के इंडेक्सेस से रिलेटेड एक बार बातें करेंगे, NIFTY बैंक से रिलेटेड बातें करेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा ताकि इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है और कल लास्ट डेट है होली ऑफर का, फिर सेवनटीन फाइव थाउजेंड की, ये सेवनटीन फाइव हंड्रेड की यहाँ पर क्लास है जो कि अभी होली ऑफर की वजह से 15,000 ही रख रखी है, तो आप यहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। 3 मंथ्स की practical learning, online no strategy market में यूज होती है वो, टेक्निकल रिसर्च और फंडामेंटल बेसिक्स टू एडवांस, ये पूरा सिखाया जाता है। Double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पे कांटेक्ट करके यहाँ पर आप हमारे कोर्स एज वेल एज आपको पता है हमारा एक WhatsApp group चलता है जहाँ पर हम अच्छे अच्छे स्टॉक्स देते हैं और आज भी हमने वहाँ पर एक स्टॉक्स दिए थे। ओके, और मैं आपको अगर दिखाना चाहूँ तो एक मैं दिखाता हूँ, तो यहाँ देखिए यहाँ पर दिखाया है, ये आज का ही है, टुडे एट फोर्टी फोर्टी वन पे हम मैंने यहाँ पर कुछ स्टॉक्स दिए थे, उनमें से दो स्टॉक्स पाँच पाँच परसेंट यहाँ पर भागते हुए दिखाई दिए। ओके, एक स्टॉक्स पुराना दे रखा था वो 3%, और देखिए मार्केट गिरावट है बट स्टिल पाँच पाँच परसेंट भाग रहे हैं, तो इस ग्रुप में आप ज्वाइन हो सकते हैं। One thousand rupees per month की इसकी फीस है। ओके, और 1000 रुपीज़ कोई बड़ी बात नहीं है, आपको ये पता है, बट आपको एक अच्छे स्टॉक्स मिल जाएंगे जहाँ पर आप मार्केट जब भागेगी तो इन्हीं स्टॉक्स में आप इन्वेस्ट करके अच्छा पैसा बना सकते हैं। बाकी प्रीमियम ग्रुप है, अगर जिनका पोर्टफोलियो बड़ा है they can contact me और उस हिसाब से हम यहाँ पर बात कर सकते हैं, उसकी फीस अलग है। तो यहाँ पर आप इन नंबरों को सेव करके रखिए ताकि आपको यहाँ पर आगे जरूरत पड़े तो आप कॉन्टैक्ट कर लीजिए। तो NIFTY बैंक, NIFTY बैंक का लेवल क्रूशियल है, बट यहाँ पर एक कैंडल बनी है डोजी जो कि एक रिवर्सल कैंडल होती है। ओके, अगर इसका यहाँ से उनतालीस आठ सौ इकहत्तर को क्रॉस करता है तो ऊपर, अगर अदरवाइज इसका नीचे का ब्रेक होता है तो चीज़ें दोबारा यहाँ पर नीचे आती हुई दिखाई दे सकती है। इसे स्पिनिंग टॉप भी यहाँ पर कहा जाता है। थोड़ा सा यहाँ पर हमें कॉशियस वे अपनाना है। यहाँ पर मार्केट का कुछ भी रिवर्सल हो सकता है और सब चीज़ डिपेंड होगी डो जोन्स के ऊपर कि मार्केट में डो जोन्स आज से जब शाम को ओपन होगा तो ये क्या करता हुआ दिखाई देता है। अगर ये पॉजिटिव ऊपर की तरफ गया तो हमारे मार्केट भी ऊपर की तरफ जा सकते हैं, अदरवाइज फिर नीचे जाने के चांसेस बने हुए हैं जो कि हमें दिख भी रहे हैं। इसके अलावा हम यहाँ पर बात करते हैं NIFTY IT की। NIFTY IT की अगर हम बात करें तो देखिए लगातार यहाँ पर एक इसने हाई बनाया, ओके, और उसके बाद से टॉप बनाने के बाद चीजें दोबारा लगातार नीचे आती हुई दिखाई दे रही है। अब क्या, तो यहाँ पर देखिए ये, ये सपोर्ट सिंपल ये वाला है, ठीक है, जो कि यहाँ पर दिखाई देता है अट्ठाईस पाँच सौ के आसपास। तो अट्ठाईस पाँच सौ पे रुक गया, ठीक है, अदरवाइज फिर सत्ताईस हजार नौ सौ अड़तालीस का, सत्ताईस हजार नौ सौ चौबीस का एक सपोर्ट है यहाँ पर दिखाई देगा और फिर उसके बाद शायद बाउंस बैक आ सकता है। तो यहाँ पर क्या है, इस तरीके से चीजें चलती है, सही टाइम पे लेना सही टाइम पे बेचना। ये डबल टॉप भी है जो कि एक गिरावट का यहाँ पर संकेत भी देती है, जो कि हम अपने टेक्निकल टू बेसिक यहाँ पर जब टेक्निकल सिखाते हैं तब बताते हैं। निफ्टी ऑटो की बात करें तो निफ्टी ऑटो भी देखिए एक सपोर्ट है, उस सपोर्ट को आज इसने एक तोड़ते हुए नजर आया है, ओके, और नीचे की तरफ आ रहा है बारह हजार एक सौ अड़तालीस अट्ठावन। इस लेवल को अगर इसने आ, रोक लिया तो अच्छी बात है, इस सपोर्ट पे रुक गया, ठीक है, अदरवाइज चीजें और ज्यादा गिर सकती है, फिर एक एक करके हमारे लेवल्स नीचे की तरफ आते हुए दिखाई देंगे। तो लेवल यहाँ पर टूटता हुआ नजर आ रहा है, बट चांसेस है कि शायद यहाँ से बाउंस बैक दे दे अगर मार्केट यहाँ पर घूमती हुई नजर आती हुई दिखाई देती है तो। निफ्टी मेटल की बात करें, निफ्टी मेटल डाउन ट्रेंड बना हुआ है, ठीक है, बेफालतू में कैच करने की अभी जरूरत नहीं है। ऊपर हायर हाइज, यहाँ पर हायर लोज लगते हुए नजर आ रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते, सॉरी लोअर लोज लगते हुए नजर आ रहे हैं, ओके, तो लोअर लोज लोअर हाइज बनते हुए नजर आ रहे हैं। तो दूर रहने की हिदायत है मेटल से। अभी कुछ स्टॉक्स है जो चलते हुए नजर आ रहे हैं मेटल के, बट मोस्टली स्टॉक से दूर रही है। फार्मा की बात करें, फार्मा में डाउन ट्रेंड बना हुआ है, एक टॉप बनाया और तब से चीजें लगातार यहाँ पर नीचे आती हुई दिखाई दे रही है। और जो इसके प्रीवियस फिफ्टी टू वीक लो था वो भी यहाँ पर इसने तोड़ दिया है और यहाँ पर अब कितना नीचे जाएगा, तो यहाँ पर डाउन ट्रेंड बना हुआ है, तो मेरे को लगता है कि अब इसका जो सपोर्ट यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है ये ग्यारह हजार दो सौ इक्यावन के आसपास का सपोर्ट है। तो निफ्टी फार्मा से भी अभी फिलहाल दूर रही है, बट स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन हर एक सेक्टर में बना रहता है, तो उसकी तरफ आप ध्यान दे सकते हैं। निफ्टी एफएमसीजी की बात करें, एफएमसीजी यहाँ पर अच्छा खासा चल रहा है, ओके, टॉप पर ही है, बट यहाँ पर देखिए एक ब्रेकआउट कभी भी यहाँ पर हो सकता है, तो निफ्टी एफएमसीजी की तरफ ध्यान दीजिएगा। मुझे लगता है कि यहाँ पर आ, से चीजें एफएमसीजी में ऊपर जा सकती है, तो एफएमसीजी सेक्टर की तरफ थोड़ा सा ध्यान दीजिए।
NIFTY पीएसयू बैंक्स, तो NIFTY पीएसयू बैंक की अगर हम बात करें तो ऊपर गया, अच्छा खासा रिटर्न भी दिए थे सारे बैंक्स ने, पर दोबारा यहाँ पर चीजें नीचे आती हुई दिखाई दे रही है। अभी ठीक है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, बट अगर ये पैंतीस हजार अट्ठानवे और ये अगर ये इस लेवल को तोड़ देती है, मेन क्रूशियल लेवल है तैंतीस सौ इक्यानवे, अगर ये लेवल टूटता है तो चीजें और नीचे आ सकती है। तो पीएसयू बैंक आपको पता ही है किस तरीके से चलते हैं, बट लॉन्ग टर्म की बात करूं तो शॉर्ट टर्म में इस तरीके से हो सकता है, बट लॉन्ग टर्म में शायद ये ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है फिफ्टी थ्री ट्वेंटी सिक्स के आसपास, जो मैंने आपको पहले ही बताया था। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। फ्यूचर ऑप्शंस की भी इसी तरीके से आप देख के टेक्निकल पता लगा सकते हैं सपोर्ट और उसके बेसिस पे। बाकी इन नंबरों को कांटेक्ट करके आप कोर्स एज वेल एज यहाँ पर WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं और फायदा उठा सकते हैं हमारी सर्विस का। So thank you so much, God bless.